इसकौन महिला गुरू ने आस्ट्रेलिया को बताया अस्त्रालिया लोग बोले इन पर तरस आता है। देखने में लग रहा है कि इसकौन की माता जी कोई आध्यात्मिक सेशन ले रही थी। उसी दोरान उन्होंने ये कहा दुनिया पर पहले युधिस्तिरा महराज की हुकूमत थी। आज जिसे आस्ट्रेलिया कहते हैं। आपको मालूम है कि आस्ट्रेलिया को पहले किस नाम से जाना जाता था। आस्ट्रेलिया का मतलब है अस्ट्राले वो जगा जहां पांडव अपने अस्ट्रेया हत्यार रखा करते थे वो अस्ट्राले हुआ करता था जो अब आस्ट्रेलिया हो गया है। इसकौन की माता जी निताई सेवनी का ये बयान सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिस पर जनता ने अन्भक्तों को ट्रोल किया है सोशल एक्टिविस्ट प्रिशान कनोजिया ने इस पर तंच कसते हुए कहा भक्तों का नया शगूफा आस्ट्रेलिया का असली नाम अस्त्राले है जहां पांडव अपना अस्त्र रखते थे एक यूजर ने लिखा रवी शंकर ने इन्हें कॉपी किया है या इन्होंने रवी शंकर को या दोनों को एक ही वाट्स ओ फॉर्वर्ड मिला है एक शक्स ने अन्भक्तों को ट्रोल करते हुए लिखा अन्भक्तों का एक अलग हितिहास है या अमेरिका को भी किसी देवता की ससुराल घोशित ना करते परवेज त्यागी नाम के एक शक्स ने लिखा नई प्रियोक्षाला से हर दिन कुछ ना कुछ नया शगूफा छोड़ जाता है अब ताजा है ये आस्ट्रेलिया मृत्युंजे नाम के एक शक्स ने रिखा हाँ तो बहु मूल ले कब इसी लिए तो उन्हें दिया कि अस्ट्राले में सुरक्षित रखा जा सके और पाकिस्तान या चीन की निगाहों से बचे रहे आपको बता दे इसी तरह का दावा कुछ सालों पहले शिरी शिरी रवीशंकर ने किया था जिस पर सोशल मीडिया पर उनकी भारी आलोचना हुई थी रवीशंकर ने अपने बयान में कहा था देखो इस आस्ट्रेलिया का मूल पता है कैसे आया महाभायत में ये अस्त्राले था जो बाद में आस्ट्रेलिया बना कहते हैं महाँ सारे पावरफुल वेपन्स रखे होते थे इसलिए आज भी आस्ट्रेलिया के बीचो बीच पूरा मरुस्खल है वज्ञानिक कहते हैं कि कई हजारों साल पहले यहां कोई न्यूक्लियर धमाका हुआ होगा ना वहाँ कोई जीवजन्तु है ना कोई व्रिक्ष है जो भी आस्ट्रेलिया की जनसंख्या है वो समुद्रे के किनारे किनारे है आपकी क्या राय है कॉमेंट पर जरूर लिखे हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करें बाल आइकन बटन जरूर ट्रेस करें ताकि इस तरह की हर अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सकी